नमस्कार, स्वागत है आपका IndiaNews28 में। आइए बात करते हैं तमिलनाडु की कुछ खास खबरों की।
कोयंबटूर जिले मेंरेस्तरां और सनरेज़ प्राइवेट बार में नकली शराब बेच रहे हैं। 24 घंटे कई कीमतों पर नकली शराब बेच रहे हैं। पुलिस बेहोशी की हालत में है। एफएल दो बार, ढाबा, रेस्तरां, मनपनाई कुकिंग, देशी चिकन रेस्तरां पूरे कोयंबटूर जिले में 24 घंटे माल की बिक्री, वलयार चेकपोस्ट से करुमाथमटी से लेकर थेक्कलूर तक कोयंबटूर जिला पुलिस स्टेशन के अंतर्गत आने वाले क्षेत्रों में कई ढाबा, रेस्तरां, झोपड़ियां और देशी चिकन रेस्तरां हैं। लगभग 50 रेस्तरां और सनरेज क्लब निजी बार 24 घंटे नकली शराब बेचते हैं। कोयंबटूर जिले के करुमथमबट्टी पुलिस स्टेशन के अंतर्गत आने वाले क्षेत्र में हाईवे फैमिली रेस्तरां के मालिक मामूल को आमतौर परेशान 24 घंटे विदेशी शराब, नकली शराब, गुटखा, गांजा, नशीली दवाओं को ऊंचे दामों पर बेचने का साहस मिलता है। रम्मी, केटू, मंगटा, क्रिकेट, जुआ जो भी आप चाहें बिना किसी रुकावट के कर सकते हैं। कोई भी खबर नहीं की जा सकती। छापेमारी की कार्रवाई के नाम पर कुछ दिनों की कार्रवाई के बाद ये फिर से सामान्य हो जाएगा। सोमानूर रोड, करुमाथमबत्ती पर सन रेज नामक एफएल दो बार डीएम के अधिकारियों को धोखा देने के लिए उदयसूरियान को सनरेज क्लब कहा जाता है और डीएम के नेतृत्व के करीब होने की धमकी देता है और फैमिली रेस्तरां नामक एक बोर्ड के साथ उदारतापूर्वक शराब बेचता है। भारत में कहीं और इतनी बड़ी शराब की दुकान होने की संभावना नहीं है, यहाँ तक कि पौंडीचेरी भी ऐसी नहीं है। विशाल पे सुविधा, दोपहिया वाहन, कार पार्किंग, एसी रूम, अकेले सार्वजनिक पे हॉल, पे कक्ष, झोपड़ी जैसी सभी सुविधाओं के साथ यहाँ सभी प्रकार के सामान प्रचुर मात्रा में उपलब्ध हैं। कुछ करोड़ खर्च करने और अनुमति मिलने के बाद कुछ ही महीनों में उन्हें कई गुना मुनाफा हुआ है। राजस्व हानि तमिलनाडु सरकार के लिए है। निम्न वर्ग से लेकर उच्च वर्ग तक विभिन्न वस्तुओं को आकर्षक तरीके से व्यवस्थित किया जाता है और प्रतिदिन रिकॉर्ड लाखों में बेचा जाता है। लेकिन यहाँ बिकने वाले सामान की प्रामाणिकता पर सवालिया निशान लगा हुआ है। विदेशी शुल्क मुक्त शराब, राज्य के बाहर की सस्ती शराब और नकली शराब कई गुना कीमत पर 24 घंटे बेची जाती है। यदि मामूल दे तो इस शासन में कुछ भी किया जा सकता है। तस्माक प्रशासन, उत्पाद शुल्क विभाग, शराब निषेध पुलिस, स्थानीय पुलिस, पुलिस विभाग, किसी ने ध्यान नहीं दिया और संदेह है कि शायद वास्तव में ये डीएमके के मुख्य कार्यकारी का एक प्रॉक्सी क्लब है। स्थानीय गणमान्य व्यक्तियों ने अपनी निराशा व्यक्त की, उनकी बात सौ फीसदी सच है। करुमथम्बट्टी पुलिस स्टेशन के अंतर्गत आने वाले इलाके में 24 घंटे नकली शराब की बिक्री कई सालों से चल रही है।
खासकर सेलम बाईपास रोड पर सम्राट रेस्तरां, ज्योति रेस्तरां, अन्नू रोड पर न्यू कोकराको रेस्तरां, सीजन तीन रेस्तरां कई सालों से बिना किसी रोक टोक के 24 घंटे नकली शराब बेच रहे हैं। करुमथम्बट्टी पुलिस उप अधीक्षक कार्यालय, करुमथम्बट्टी पुलिस स्टेशन बहुत करीब है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं होती है और कोयंबटूर निषेध पुलिस, कोयंबटूर जिला अधीक्षक पर किसी का ध्यान नहीं जाता है। इसी तरह कोयंबटूर जिला पुलिस अधीक्षक लिमिटेड में सौ से अधिक रेस्तरां शराब और नशीली दवाओं के साथ अच्छी तरह से काम कर रहे हैं और अगर कोई जनहानि होती है तो ही सरकार हस्तक्षेप करेगी, अन्यथा इसे कोई नहीं रोक सकता। तमिलनाडु से संवाददाता सुब्रमानी की रिपोर्ट।